स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से आमीन। स्वर्ग पिता, मैं यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द पवित्र आत्मा का शब्द कर, आमीन। पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन। पवित्र आत्मा जो लोग ये सुनकर देखकर आगे दूसरों को भेजते हैं उनको रोज भेजने के लिए मदद कर, सब बीमारियां लोगों की ठीक कर, कोविड बीमारी ये लोगों से दूर कर और सब काम लोगों का करके दिए, आमीन। आज तारीख है ग्यारह मई दो हज़ार इक्कीस। मैं मानता हूँ परमेश्वर के जैसा कि जो लोगों ने प्रचार पहले से सुन लिए हैं वो सब लोग पवित्र बन गए हैं, आमीन। माती तेरह छत्तीस। तब यीशु मसीह भीड़ को छोड़कर घर में आया और उसके चेलों ने यीशु मसीह के पास आकर कहा, खेत के जंगली दाने का दृष्टांत हमें समझा दे। यीशु मसीह ने उनको उत्तर दिया कि अच्छे बीज का बोने वाला मनुष्य का पुत्र है, खेत संसार है। अच्छा बीज राज्य के संतान और जंगली बीज दुष्ट के संतान है। जिस बोरी ने उनको बोया वह शैतान है, कटनी जगत का उन्नत है और काटने वाले स्वर्गदूत है। सो जैसे जंगली दाने बटोरे जाते और जलाए जाते हैं, वैसा ही जगत के अंत में होगा। मनुष्य का पुत्र अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा और वे उसके राज्य में से सब ठोकर के कारणों को और कुकर्म करने वालों को इकट्ठा करेंगे और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे। वहां रोना और दांत पीसना होगा।
उस समय धरती अपने पिता के राज्य में सूर्य की नए चमकेंगे, जिसके कान हो वह सुन ले। तो यीशु मसीह हमको इधर समझाया कि चेलों को समझाया कि बुरी जिंदगी से बच के रहना, बुरी जिंदगी का नाश हो जाएगा। जो लोग पवित्र कैथोलिक नहीं है वो लोग एक सूखा पत्ती का जैसा है। इधर यीशु मसीह ने बोला कि उनको आग में झोंका जाएगा और जलाया जाएगा। और आखिर में ये भी कहा कि जिसको कान है वो सुन ले। बोले तो ये सत्य है, जो भी कोई पवित्र कैथोलिक नहीं होएगा उसका हाल ऐसा ही हो जाएगा। तो जल्द से जल्द ये वचन बाइबल मान ले और बाइबल का जैसा जिंदगी बना दे और हर एक घड़ी वही पवित्र कैथोलिक की जिंदगी जी ले। तो अच्छी तरह से हमको यीशु मसीह ने समझाया कि जो बुरे लोग हैं वो नरक में जाएंगे, जो कैथोलिक पवित्र कैथोलिक नहीं है वो भी नरक में जाएंगे। साफ लिखा है इधर, साफ साफ लिखा है। तो हमको अभी क्या करने का, अगर आप नया आया इस चैनल पर तो ये प्रचार खत्म होने के बाद डिस्क्रिप्शन में जा ले और पाँच दस मिनट के अंदर पवित्र कैथोलिक बन जा, नहीं तो शैतान तेरे को अगले मिनट में भी जिंदा मार सकता। तो ज़्यादा मजाक नहीं करने का, सीधा शब्द पर आने का, नहीं तो इधर जो लिखेला हुआ है, जो अभी सुना है, वैसा बुरा हाल तेरा और तेरा पूरा परिवार का हो जाएगा, सबका सत्यानाश हो जाएगा।
ये सत्यानाश इधर जिंदगी में दिखाई देती है, देता है और आखिर में पागल कुत्ते की जैसी मौत हो जाती है। सब हमने देखा है लोग कैसे मरे हुए हैं। तो सबका हाल ये बुरा हाल ही होकर मरते हैं। सांतों का जिंदगी देख ले, चेलों की जिंदगी देख ले, वो परमेश्वर के जैसे, यीशु मसीह के जैसे जिंदगी जी लिया। संत लोग, बहुत लोग, काफी संत लोग बुरे रास्ते पर भी थे जिंदगी में। ऐसा नहीं है कि सब बचपन से ही संत बनने, बन गए थे, नहीं, कहीं संत है जो बुरे रास्ते पर थे। तो हर को, हर एक इंसान को, हर एक कैथोलिक को संत का जैसा जीवन सुधारना पड़ेगा और पूरा यू टर्न लेना पड़ेगा। आप जिंदगी, अगर जिंदगी आप नहीं सुधारते तो तेरा हाल ये जानवर का जैसा हो जाएगा। ये झाड़ का पत्ते जो है, जो सूखते हैं, वो कुछ काम का नहीं आते तो उसको जला देते हैं। तो अगर आप यीशु मसीह की जिंदगी नहीं जीते, बिल्कुल यीशु मसीह का जैसा ही जीने का है हर एक इंसान को। इसीलिए परमेश्वर ने यीशु मसीह को भेजा कि हम हर एक कैथोलिक यीशु मसीह का जिंदगी देख ले, कैसा जिया, वही उदाहरण ले ले और वही जिंदगी देख ले और जी ले और वैसा ही करेगा तो ही यीशु, यीशु मसीह का जैसा स्वर्ग में जाएगा। तो आपको बराबर मालूम है, कोई भी आपके गांव में यीशु मसीह का जैसे नहीं जिए अभी तक, तो सब नरक में गए। इसमें ज़्यादा बोलने की कुछ ज़रूरत नहीं है, सीधा सीधा लिखा है इधर, जो यीशु मसीह की जिंदगी नहीं जिए है उसका सबका वाट लग जाएगा, सब नरक में जाएंगे, जला दिया जाएगा, ऐसा करके लिखा है इधर। और यीशु मसीह ने आखिर में बोला भी कि कान है सुन ले, बोले तो सबको कान है, हमको मालूम है। तो जितना जल्दी हो सके सुधर जा, बदल जा, पवित्र कैथोलिक बन जा, नहीं तो अगले मिनट में, अगले मिनट में भी तेरी शैतान मौत कर सकता है। स्वर्ग का राज्य खेत में छिपे हुए धन के समान है।
जिसे किसी मनुष्य ने पाकर छिपा दिया और मेरे आनंद के जाकर और अपना सब कुछ बेचकर उस खेत को मोल लिया। फिर स्वर्ग का राज्य एक व्यापारी के समान है जो अच्छे मोतियों की खोज में था। जब उसे एक बहुमूल्य मोत मिला, मोती मिला, तो उसने जाकर अपना सब कुछ बेच डाला और उसे मोल ले लिया। फिर स्वर्ग का राज्य उस बड़े जाल के समान है जो समुद्र में डाला गया और हर प्रकार की मछलियों को समेट लाया। और जब भर गया तो उसको किनारे पर खींचा लाया और बैठकर अच्छी अच्छी तो बर्तनों में इकट्ठा किया और निकम्मी निकम्मी फेंक दी। जगत के अंत में ऐसा ही होगा। स्वर्गदूत आकर दुष्टों को धर्मियों से अलग करेंगे और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे। वहां रोना और दांत पीसना होगा। तो यीशु मसीह इधर अच्छी तरह से चेलों को समझा रहा था। इससे बढ़कर और कीमती चीज दुनिया में कोई भी नहीं है। यीशु मसीह का जो शब्द है वो परमेश्वर है और बाइबल से बढ़कर दुनिया में कोई भी चीज नहीं है। लेकिन ये बाइबल आपके जिंदगी में काम कब करना चालू करेगा?
जब भी आपने गाड़ी लाया है और कभी भी चलाया नहीं, सीखने का कोशिश भी नहीं किया, वो उधर ही जंग पकड़ेगा और पंद्रह बीस साल में उसको स्क्रैप में भेजना पड़ेगा। तो हमारा कैथोलिक का भी यही हिसाब हो गया। बाइबल हर लोगों ने खरीद लाया, लेकिन कभी भी खोला नहीं, पढ़ा नहीं, सीखा नहीं, इस्तेमाल किया नहीं जिंदगी में, और बाइबल उधर ही है, सब लोग मर के नरक में गए। तो यीशु मसीह बोला, जितना जल्दी हो सके पवित्र कैथोलिक बन जा। कुछ भी कीमती नहीं है इस दुनिया में, सिर्फ पवित्र कैथोलिक का जीवन जीने का यही मकसद है हर एक इंसान के जिंदगी का। नहीं तो बुरी तरह से इधर दुनिया में फंस जाएंगे और आखिर में नरक में जाएंगे। बराबर लिखा है, इधर कोई भी कुछ भी छुपा नहीं सकते। मैंने सुना नहीं करके क्या लिखा है, बराबर लिखा है, क्योंकि तीन तरफ का अलग-अलग वस्तुएं इस्तेमाल किया यीशु मसीह ने समझाने को। तो सबसे कीमती तो यही है। हम लोग पहले से जन्म से कैथोलिक है, लेकिन हमारे माँ बाप और बुजुर्ग लोगों के वजह से हम लोग बाइबल पूरा छोड़कर उनके पीछे वो लोगों की जैसी जिंदगी हमने बना के छोड़ी है, और एक दूसरे को देखकर सब लोग वो बुरी जिंदगी जीने के बाद मर गए, और जितने भी लोग मर गए वो सब नरक में गए। कोई भी पवित्र कैथोलिक जीवन नहीं जिया अब तक मेरे गांव में। वही हिसाब होएगा तेरे गांव का भी। तो अभी जल्द से जल्द पवित्र कैथोलिक बन जा और आपकी बुरी मौत, पागल कुत्ते की मौत शैतान के हाथ से बचा दे।
तो यीशु मसीह बोला कि नरक में जब भी जाएंगे तो दांत पीसना होगा और रोने का। तो जो भी हमारे माँ बाप मरे हुए हैं, बुजुर्ग लोग मरे हुए हैं, सब लोग अभी नरक में गए और उधर ये भोग रहे हैं। वो लोग उनके माता पिता का देखने के बाद वही माता पिता का ही जैसी जिंदगी जीकर सब नरक में गए और उधर अभी रोना और दांत घिसना यही करते। तो अभी हमको क्या करने का? जो लोग नरक में गए हैं उनको उधर से वो लोगों का इच्छा क्या है? हमारे जो घर वाले जो मर के सब लोग नरक में गए हैं, वो लोग अभी नरक में रहकर क्या सोच रहे हैं? वो लोग सोचते हैं कि मेरे बच्चे, मेरे कोई भी जो माँ बाप अगर जिंदा है, कोई भी अभी दुनिया में जिंदा है, वो लोगों की एक ही सोच है कि जिंदगी में दुनिया पर जितना जल्दी हो सके उतना पवित्र कैथलिक बन जाने का हर एक घर वाला यही सोच है, यही इच्छा है जो हमारे कैथलिक घर वाले मर, मरने के बाद सब जो लोग नरक में गए हैं। बाइबल में भी एक उदाहरण दिया हुआ है यीशु मसीह ने कि वो लाजारस करके जो भिखारी था और वो अमीर आदमी, बाइबल में जाके देख ले, मैं पूरा नहीं लेता है। तो वो अमीर आदमी का भी सोच यही था कि उसका और पांच भाई अभी भी जिंदे थे, जिंदा थे, तो वो कभी भी नरक में नहीं आने का वो उसका सोच था। तो हमारे जो घर वाले मरने के बाद सब लोग जो घर वाले सब के सभी, अभी तो मेरे को ये दो दो तीन पीढ़ी तो मालूम ही है, सभी का सभी नरक में गया, क्योंकि कोई भी यीशु मसीह का जैसा पवित्र कैथलिक नहीं जिया।
सिर्फ बाइबल लेने का, जो इंसान मर रहे हैं उनके घर पे जाके उसको बाइबल समझाने का, कभी उसके उसका तो जान जा रही है, बड़ा हंगामा हो गया है, सब आजू बाजू वाले लोग भाग कर गए हैं, ये बहुत बीमार था तो अभी इसका अंतिम समय आ गया, सब भागे हुए हैं उनके घर और बाइबल लेके अभी प्रार्थना करते, अभी बाइबल उनको समझा रहे हैं मरने के समय कुछ होएगा नहीं होएगा। ऐसा ढोंगेबाजी करना छोड़ दे। ये जो कैथोलिक का जो ये खली वली ये जो ब्रदर प्रीचर ये जो घूमते हैं बाइबल लेके, वो सब ढोंगे लोग हैं, उनके पास कुछ होता नहीं चमत्कार बमत्कार, ये सब खली वाली जिंदगी जी रहे हैं लोग। ये सिर्फ इंसान मर, मरते समय और इंसान मरने के बाद ही प्रार्थना करने को ये लोग सही है। इंसान को मरने के बाद ही ये लोग प्रार्थना करते हैं, उससे पहला ये लोगों का प्रार्थना परमेश्वर सुनता भी नहीं। ये प्रार्थना कर रहे थे जब भी इंसान जिंदा था तभी भी प्रार्थना चालू था, लेकिन कुछ हुआ नहीं, सब प्रार्थना पानी में गया। तो ऐसा क्यों होता? क्योंकि हम लोग पवित्र कैथोलिक यीशु मसीह का जैसी जिंदगी हम लोग नहीं जीते, इसलिए सबका सभी कैथोलिक मार खा रहे हैं। तो यीशु मसीह हमको इधर अच्छी तरह से समझाया कि हर एक इंसान को पवित्र कैथोलिक बनने का ही चाहिए, नहीं तो इधर यीशु मसीह बोला कि वहां रोना और दांत दांत पीसना होगा। जैसा चक्की पीसते हैं हम लोग वैसा दांत पीसना पड़ेगा उधर। तो हमको अभी मालूम है कि हम अगर मरेंगे तो हमको उधर भी बदन हमारा उधर भी हो जाए, होएगा, लाजिम होएगा। इधर भी लिखा है कि रोना बोले तो आंखें है, दांत बोले तो दांत है, तो नरक में स्वर्ग में भी हमारा बदन रहेगा। ऐसा मत सोचिए कि इधर से छुटकारा ले लिया तो हम जो लिखते हैं शमशान में लिखते हैं आराम से अभी लेट जाए, इधर इंग्ल-, अंग्रेजी में रेस्ट इन पीस करके लिखते हैं, आराम से अभी तू मर गया ना, अभी ये कफन में तेरे को दफनाया गया है तो ये आपको आराम है। ये गलत है, ये कैथोलिक लोगों का ये लिखने का गलत है। ये रेस्ट इन पीस करके लिखते हैं, आर आई पी करके कैपिटल अंग्रेजी में डालते हैं, आर आई पी करके डालते हैं, वो गलत है। उधर वो बदन जो डाल दिया मिट्टी में, वो बदन को क्या वो बदन उधर सोना हो रहा है? वो बदन का स-, आ, सोना बन, आ, बनकर निकलेगा उधर से? क्या होएगा उधर मिट्टी में, कफन में क्या हो जाएगा? दफनाने के बाद क्या हो जाएगा इंसान का? और वो R I P rest in peace उधर किद-, किधर है? उधर तेरा बदन तो पूरा खत्म ही हो जाता, हो जाता है, तो उधर रेस्ट इन पीस उधर किधर है? सब गलत समझ कैथोलिक लोगों ने बनाया है और ये रीति रिवाज हम लोग अब तक इस अभी तक भी ये दुनिया में चलता है। इसलिए सब कैथोलिक लोगों ने धोखा खा लिया है, मार खा लिया है, पागल कुत्ते की जैसे कैथोलिक लोग जिंदगी जीते हैं। ये सब जो कचरा है वो परमेश्वर ने इधर नहीं बोला कि दफनाने के बाद एक क्रूस लगा ले, क्रूस के ऊपर रेस्ट इन पीस करके लगा ले, वो तो सब नरक में गए। किधर शांति किधर है? उधर कफन में शांति है नहीं है, नरक में गए। नरक में शांति है नहीं। दि-, दि-, देखो देखो क्या लिखा है, देख ले। चालाक बनकर कुछ फायदा नहीं है, बराबर लाइन पे आ जा। वहां रोना और दांत पीसना होगा कभी कितने साल। इधर तो तुम लोगों को सौ साल तक लोगों को टोपियां डाल के भेज जा सकता है, उधर कि, कितना साल तुम रोना और धोना करेगा? रोना और दांत पीसना कितने साल करेगा? उधर कोई जिंदगी है, सौ साल का, एक सौ बीस साल है, दुनिया में तो एक सौ बीस साल तक जा सकता है इंसान। उधर कितना साल करेगा? उधर हमेशा के लिए वो जिंदगी कभी खत्म नहीं होती। इंसान को परमेश्वर ने, इंसान का परमेश्वर का जैसा बनाया बनाया है, इसलिए इंसान का जिंदगी खत्म नहीं होती। वो अगर स्वर्ग में रहेगा नहीं तो नरक में चक्की पीसेगा। चक्की नहीं, चक्की पीसना तो भी बहुत आसान है। इधर जेल में, दुनिया में चक्की पीसते हैं लोग। इधर क्या करेगा? इधर रोना और दांत दांत पीसना होगा हमेशा और हमेशा और हमेशा के लिए। तो सोचने का और वक्त नहीं है। आलातुल फौरन यही समय, यही अभी कुर्सी से उठो भी मत। तेरे को शैतान शायद अगली मिनट में तेरा वाट लगा देगा, तेरे को जिंदा मारेगा और सीधा तुम्हारा आत्मा, जो गंदा आत्मा तेरे अंदर है, वो सीधा तेरे को फ्लाइट में लेके, कौन सा फ्लाइट? आग का फ्लाइट, आग, सीधा तेरे को उधर जलाने को लेके जाएगा। उधर पूरी जिंदगी भर तुम जलेगा। रोना और दांत पीसना होगा। और दूसरा भी शब्द है, उधर आग में जल जाएगा और कीड़े खा लेंगे, वो भी शब्द है, जाकर पढ़ ले। ज्यादा चालाक नहीं बनने का, जाके पढ़ ले। तेरी ये चालाकी तेरे को बहुत बुरी पड़ जाएगी। तो हर एक कैथलिक को अगर आग में नहीं जलने का है, अगर रोने का नहीं है, अगर दांत पीसने का नहीं है, अगर कीड़ा तेरे को नहीं खाना मांगता, तो कैथलिक ने क्या करने का? जैसे बच्चों को पूछते हैं ना, वैसा मैं तेरे को पूछता है, कैथलिक ने क्या करने का?
घुटने पर जाकर प्रार्थना करने का। उधर वेलांकणी में मद्रास में जाके दे लो, देख लो, मद्रास में जाके, इंडिया में जाके, मद्रास में जाके देख लो, वेलांकणी में कैथलिक लोग क्या करते, घुटनों पर जाते। मालूम नहीं किसने ये लोगों को बुद्धि दिया है कि घुटनों पर जाएगा तो परमेश्वर तेरा प्रार्थना मान लेगा। किसने बोला है? ये बिल्कुल गलत है। कैथलिक चर्च का ये ऐसा बात बिल्कुल लिखा ही नहीं बाइबल पर। यीशु मसीह ने नहीं बोला कि तू घुटनों पे जा ले। यीशु मसीह ने बोला कि सब कुछ मैंने मेरे ऊपर ले लिया। यीशु मसीह पापी नहीं था, पापी यीशु मसीह को बनाया गया परमेश्वर ने, ताकि हम सब इस दुनिया में हमारा पाप माफ हो जाए, सब बीमारियां हमारी ठीक हो जाए। जब भी हम यीशु मसीह को मानते हैं, यीशु मसीह के जैसे हम बनकर पवित्र कैथलिक का जिंदगी हम जीते हैं, तभी हमको सबसे मुक्त किया है। और मद्रास में जो नाटक चल रही है, वो घुटने पर जाने का वो नाटक है। वो नाटक कर करके लोग बस सत्यानाश कर दिया लोगों का। गोवा वाले जाते हैं बहुत उधर, मैं गोवा का है, गोवा का है मैं। गोवा वाले प्राइवेट आपका गाड़ियां वगैरह टैक्सियां मार के जाते हैं उधर, और कितने लोगों का मौत भी हो गया, और कितने लोग मरते मरते भी बच गए। इधर ही बंद करेंगे, कल इधर से चालू करेंगे। शुक्रिया यीशु मसीह, शुक्रिया पवित्र आत्मा, शुक्रिया स्वर्गीय पिता, आमीन। अभी हम लोग प्रार्थना करेंगे स्वर्गीय पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से, आमीन। स्वर्गीय पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से ये प्रार्थना करता हूँ, जो इंसान यूट्यूब लाइव पर है उसको और उसका पूरा परिवार को, और ये जो यूट्यूब, ये जो यूट्यूब पर देख लेंगे, देख, देख रहे हैं, उनको सबको आप कोविड बीमारी से बचा कर रख, कोविड बीमारी ये लोगों से दूर रख, दूर कर।
और भी कोई बीमारी लोगों के बदन में है वो सब खत्म कर दे और चंगाई ये लोगों को दे दे, दे दे। और ये जो, ये जो लोगों का कोई भी कामा अब तक हुआ नहीं है, अटके हुए है, हो नहीं रहा है, हो नहीं, होते नहीं है, फंसा के रखे है, वैसा सब कामा है लोगों का लफड़ा खत्म करके सब जगह में लोगों को चंगाई दे दे। कोई पढ़ाई करते हैं घर में, सबको अच्छा, आ, मार्क्स में परीक्षा में अच्छा मार्क्स दिलवा दे और वो लोगों की ज़िंदगी एक अच्छी चंगी ज़िंदगी कर दे। जो लोगों का बिजनेस चलता है उनका बिजनेस बढ़ा, जो लोग नौकरी करते हैं उनका पगार बढ़ा, पोस्ट बढ़ा। जो घर वाले नई नौकरी ढूंढते हैं उनको बड़ी कंपनी में, अ, बड़ा पगार का नौकरी दे दे। और जो लोगों को बैठा के रखा है कोविड बीमारी की वजह से, कंपनियां बंद करके वो उनका कंपनियां वापस से चालू कर और ये लोगों को पगार बढ़ा के, पोस्ट बढ़ा के नौकरी पर वापस से चढ़ा दे। और सब ये चमत्कार देखने के बाद लोगों को पवित्र बनने को भी आपका कृपा, आपका प्यार और पवित्र आत्मा का आधार ये लोगों को दे दे। आमीन।